स्क्रीन पर दिख रहे घंटी को दबाओ और बिंदास भोचपुरिया की बिंदास खबरे पाओ खेसारी लाल यादो अपनी भोचपुरी फिल्म दिवानापन की शूटिंग कर इन दिनों वापस मुंबई अपने घर लोटाए है खेसारी करीब एक महीने से मध्य प्रदेश के खजुराहों में इस फिल्म की शूटिंग कर रहे थे इस बीच खेसारी लाल ने सोनु का बर्दे मनाया 15 अगश्द को खेसारी लाल यादो ने फेस्बुक पर कुछ पिक्चर्ज पोस्ट किये और लिखा मेरे छोटे भाई सोनु का बर्दे है इन तस्वीरों में खेसारी और सोनू के अलावा उनकी पतनी और बेटा रिशब के साथ साथ बेटी भी दिखाई दे रही है हाला कि ये छोटी सी पार्टी खेसारी लाल यादों ने अपने घर में ही रखी थी और घर के सदस्यों के अलावा और कोई दूसरा नहीं था इन तस्वीरों में खेसारी डाल के बच्चे भी अपने सोनू चाचा के साथ मस्ती करते हुए दिखाई दे रहे हैं बिचारे सोनू को केक से नहला दिया गया है चहरे से लेकर गले और हाथों पर सिर्फ केक ही केक है वैसे खेसारी लाल ज्यादा तर शूटिंग की वज़े से घर से दूर रहते हैं लेकिन जब भी उन्हें अपने परिवार के साथ वक्त बिताने का मौका मिलता है तो खेसारी लाल उसे यादगार बनाने की पूरी कोशिश करते हैं हम हैं हिंदुस्तानी की सफलता और दीवानपन की शूटिंग पूरी करने के बाद खेसारी लाल अब थोड़ी सी छुट्टी लेकर कुछ पल अपने परिवार के साथ बिताना चाहते हैं बुचपरी सिनेमा के इसी तमाम खबरें जानने के लिए सबस्क्राइब कीजिए बिंदास बुचपरिया